देवडी, गैंग्स अफ वासपूर और मांजी जैसी फिल्मों में अपने बहतरीन परफॉर्मंस से लोगों को इंप्रेस कर चुके नवाजुद्दीन सिद्धिकी एक बार फिर एक दमदार फिल्म ले के आए हैं जी हाँ, डारेक्टर श्लोक शर्मा के डारेक्शन में बनी फिल्म हराम खोर आज बॉक्स अफिस पर रिलीज हो गई है फिल्म हराम खोर में नवाजुद्दीन सिद्धिकी और मसान अक्टरेस श्वेता त्रिपाठी में रोल में है फिल्म मध्यप्रदेश के छोटे से गाउं की कहानी है जहां टीचर श्याम टेक्चंद यानी नवाजुद्दीन सिद्धिकी बच्चों को गड़ित पढ़ाता है उसकी क्लास में 15 साल की लड़की संध्या यानी श्वेता त्रिपाठी भी पढ़ती है श्याम टेक्चंद और नाबालिक संध्या एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और धीरे धीरे इस लव स्टोरी में कई मोड आते हैं इस लव स्टोरी को लेकर क्रिटिक्स ने अच्छे रिव्यू दिये हैं क्रिटिक्स का कहना है कि फिल्म का डायरेक्शन अच्छा है रियल लोकेशन की शूटिंग देखने को मिली है और साथ ही रिसर्च भी अच्छी है फिल्म में रोमैंस और लस्ट के बीच के हलके से अंतर को बखुबी दिखाया गया है डायरेक्टर श्लोक शर्मा ने बेहत गंभीर विशेचुना और सावधानी के साथ फिल्म बनाने में कोई कसन नहीं छोड़ी इसके अलावा अगर आक्टिंग की बात करे तो नवाजुद्दीन सिद्धिकी ने एक बार फिर से अपनी आक्टिंग की वज़े से साबित कर दिया है कि आखिरकार उन्हें दर्शकों का इतना प्यार क्यों मिलता है नवाजुद्दीन ने बहुत ही उम्दा एक्टिंग की है वहीं श्वेत अत्रिपाठी की एक्टिंग भी कमाल की है दोनों एक्टर्स ने फिल्म को अपनी पुर्जोर एक्टिंग की वज़े से बांधे रखा है वहीं बाकी साथी कलाकारों का काम भी काफी अच्छा है ओवरॉल क्रिटिक्स को ये फिल्म अच्छी लगी है और क्रिटिक्स ने फिल्म हराम खोर को 3 स्टार्स दिये हैं क्रिटिक्स रिव्यू के बाद अब आई ये जानते हैं ओडियन्स रिव्यू 14. बांदो टिविलन क्रिछिंध रिवल केक्नान पिल्म हराम्खुर निद्धे लूज केरिस्तित बाद इस प्रोज अट्णή मृ की त्स्टार्टिक्स पॉल्स केने मिन ओच्पॉवल 알바 वाव, गाइस मुष्ट वाइस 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 पीस आफ पाइस पर्ट पाइस तर्रिव जावली श्वेटा टृपधी बीटिफुल और अनुस्ट